हाय दोस्तों, मैं आपकी दोस्त मानसी न्यू बिज बिल्डअप में आपका स्वागत करती हूँ और आज आपके लिए लेके आई हूँ थ्री बी एच के के घर, जिसकी लोकेशन रहने वाली है द्वारका मोड़ में रामा पार्क की। एरिया की बात करें तो एरिया रहने वाला है 90 स्क्वायर यार्ड्स का और तो और सिर्फ और सिर्फ 700 मीटर्स पे जो है वो आपकी मेन रोड रहने वाली है और मेट्रो स्टेशन भी बिल्कुल यहाँ से 700 से 800 मीटर की दूरी पे है। और ये प्रॉपर्टी आपको सारी बेसिक एमेनिटीज़ के साथ मिलने वाली है। आसपास बहुत बड़ी मार्केट रहने वाली है जिसमें कि आपको सारी चीज़ें इजीली अवेलेबल हो जाएगी। और ये प्रॉपर्टी आपको लिफ्ट और कार पार्किंग के साथ मिलने वाली है। और अगर लोन की बात करें तो 80 से 90 परसेंट आपको लोन भी करा देंगे, उसके लिए आपको विजिट करना पड़ेगा। तो चलिए लेके चलती हूँ आपको इस प्रॉपर्टी के ओवरव्यू पे। आइए गाइस। हाय दोस्तों, एंट्री कर ली है हमने आपके घर में। थ्री बी एच के ये आपका घर रहने वाला है। सबसे पहले आपको सिक्योरिटी पर्पसेस के लिए हमने आपको यहाँ पे ये लगाया हुआ है। बाहर से कोई भी आएगा तो आप यहाँ से सीधा कॉल पे बात कर सकते हो। डायरेक्ट नीचे का लॉक भी आपका यहीं से खुल जाएगा, आपको कोई ज़रूरत नहीं है बार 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 नीचे जाने की। अगर कोई आपके घर में आता है तो ये देख लीजिए यहाँ पे काफ़ी सारा स्पेस है। और मैं तो कह रही हूँ यहाँ पे आप अपना डाइनिंग एरिया भी बना सकते हो। पहले मैं आपको लिविंग एरिया दिखा देती हूँ। देखिए सिक्स सीटर का आपको ये एल कॉर्नर का सोफा लगा के दिया हुआ है, जिसके साथ हमने आपको यहाँ पे सेंटर टेबल भी दी है और दो पफिक्स भी दिए है। और लिविंग एरिया में हमने आपको एक एलईडी पैनल भी बना के दिया हुआ है, साथ साथ आपको यहाँ पे मंदिर भी बना के दिया हुआ है। देख लीजिए काफ़ी सुंदर ये आपका मंदिर रहने वाला है। नीचे आपके लिए यहाँ पे ड्रॉर्स भी रखे हुए हैं और बहुत ही अच्छे डिज़ाइन में आपको ये बना के दिया हुआ है। और तो और वॉल्स का अगर डिज़ाइन का बात करें तो आप देख सकते हो पीओपी का, वॉलपेपर का और ये एलईडी लाइट्स के साथ आपको पूरी डिज़ाइनिंग करके दी हुई है। पूरी इस वाली वॉल पे आपका वॉलपेपर लगा के दिया हुआ है। यहाँ पे स्पेशली अच्छी सी सुंदर सी लाइटें भी लगा के दी है। और ये देखिए एक डेकोरेटिव आइटम जो है जिसमें कि आपका एक मिरर भी आ जाता है। और सबसे अच्छी चीज़ मुझे इस लिविंग एरिया की जो लगी है वो है ये शैंडलर। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा सुंदर आपको यहाँ पे ये शैंडलर दिया जा रहा है और तो और फॉल सीलिंग भी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लग रही है। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि आपके पास यहाँ पे लिविंग एरिया के बाद काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, तो वो यहाँ पे आ जाता है जिसमें कि आप अपना डाइनिंग एरिया भी सेट कर सकते हैं। वहाँ पे हमने आपके लिए यहाँ पे एक पेंटिंग भी लगाई हुई है, यहाँ पे स्विच भी लगा के दिया हुआ है अगर आपको यहाँ पे कुछ भी रखना है तो। और तो और मैं आपको लेके चलती हूँ इसके फर्स्ट बेडरूम में। आइए गाइस, ये रहने वाला है आपका फर्स्ट बेडरूम और इसको आप बना सकते हो अपना स्टडी रूम भी, क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको अलग से एक टेबल बना के दी हुई है, यहाँ पे आपकी बुक शेल्फ लगा के दी हुई है और आपके फर्स्ट बेडरूम में भी आपको मिलता है एक एलईडी पैनल जिसमें कि आप अपना टीवी सेट कर सकते हो। और एक मिलती है फुल लेंथ की वार्डरोब जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी है। अंदर वार्डरोब के अंदर भी आपको यहाँ पे लाइट्स प्रोवाइड की गई है और ये ऐसे दोनों तरफ से आप यहाँ से अपनी वार्डरोब्स खोल सकते हैं। और तो और फॉल सीलिंग की अगर बात करें तो फॉल सीलिंग यहाँ पे बहुत ही डिसेंट लुक में हमने रेडी करा के दी हुई है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और वेंटिलेशन की अगर बात करें इस बेडरूम की तो वेंटिलेशन हमने आपको यहाँ पे शाफ्ट के थ्रू एक विंडो बना के दी हुई है जो कि शाफ्ट को जाती है। और तो और ऊपर एक ग्लास भी लगा के दिया हुआ है। यहाँ पे आपके पूरे घर में सब कुछ फिटेड है, आपके कर्टन्स भी लगा के दिए हुए हैं, डेकोरेटिव आइटम्स भी लगा के दिए हुए हैं। तो आइए लेके चलती हूँ इसकी किचन में। तो आप देख सकते हो किचन में एंट्री करने से पहले आपको एक ये वुड की आर्च दिख जाती है जो कि बहुत ही शानदार डिज़ाइन में हमने आपको रेडी करा के दिया है। और बात करें किचन की तो फुल्ली मॉड्यूलर किचन आपकी रहने वाली है। चिमनी हमने आपको लगा के दी हुई है, सिंक भी आपको लगा के दी है और देख सकते हो कि प्रीमियम क्वालिटी की सारी सैनिटरी फिटिंग्स भी करके दी हुई है। आप नीचे का ये कलर देख लीजिए मायके का, बहुत ही सुंदर आपको ये कलर दिया हुआ है। देख लीजिए अपने आप बंद हो रहा है, देखिए देखिए अपने आप टाइम लेके पूरा बंद हुआ है। ऊपर की बात करें तो जो कैबिनेट्स है वो हमने बाहर से ग्लास के बना के दिए हैं, जैसे कि आप देख सकते हो ये रहा। और तो और आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा स्पेशियस है, ऐसा नहीं है कि छोटे छोटे हैं, बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस है। तो लेके चलती हूँ इसके कॉमन वॉशरूम में। आइए गाइस, तो ये रहने वाला है कॉमन वॉशरूम और टाइल्स का कलर देख लीजिए कितना ज़्यादा शानदार आपको यहाँ पे दिया हुआ है। बहुत ही फ्लोरिंग की बात करें तो फ्लोरिंग पे आपको नॉन स्लिपरी टाइल्स दी हुई है और वॉल की बात करें तो वॉल्स पे आपको बहुत ही शानदार डिज़ाइनर टाइल्स आपको लगा के दी हुई है। और आप देख सकते हो स्पेशियस भी है आपका ये वॉशरूम। यहीं से आगे चलते हैं तो आपका आ जाता है ये सेकंड बेडरूम। सेकंड बेडरूम बहुत ही अच्छे थीम में आपको बना के दिया हुआ है, ब्लू कलर में, थोड़ा सी ग्रीन कलर में आपकी क्विल्टिंग वर्क की हुई है। क्विल्टिंग वर्क पूरा अप टू रूफ तक बना के दिया हुआ है। और आप देख लीजिए फॉल सीलिंग में हमने आपको यहाँ पे पीओपी का डिज़ाइन दिया है। आप देख सकते हो पीओपी की डिज़ाइनिंग बहुत शानदार लग रही है, बहुत सुंदर लग रही है। और वेंटिलेशन की अगर बात करें अगेन तो आप देख सकते हो कितनी बड़ी बड़ी विंडो दी है। यहाँ पे आपका विंडो एसी भी लग जाएगा।
और तो और एक मज़ेदार चीज़ जो है यहाँ पे वो इस प्रॉपर्टी में वो मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पे जो डोर्स है बालकनी के वो यूपीवीसी के लगे हैं, देख सकते हो आप। यहाँ पे यूपीवीसी के डोर्स आपको यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं, जैसे जिसमें से कि आपका एंट्रेंस हो जाता है आपका सेकंड बेडरूम से बालकनी में। तो आप देख सकते हो स्टेनलेस स्टील की और ग्लास की आपको यहाँ पे ग्रिल बना के दी हुई है। और तो और आपकी यहीं से एंट्री हो जाएगी आपके थर्ड बेडरूम में। आइए गाइस, देख सकते हैं आपका थर्ड बेडरूम कितना ज़्यादा स्पेशियस है और यहाँ पे पेंटिंग भी लगा के दी हुई है। बेड का कलर भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है, एकदम न्यू बेड आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। साइड में दोनों तरफ की आपकी वार्डरोब्स आ जाती है, नीचे साइड स्टूल भी आ जाता है। और तो और आप देख सकते हो कि यहाँ पे एलईडी पैनल भी हमने आपको बहुत ही शानदार लगा के दिया हुआ है। आप देख सकते हो बहुत सुंदर आपका यहाँ पे एलईडी पैनल लगा के दिया है। वुड की पैनलिंग है, वॉलपेपर है, ग्लास वर्क है, लाइट्स भी लगा के दी हुई है। और फॉल सीलिंग में देख लीजिए स्पेशल लाइट्स आपको यहाँ पे लगा के दी हुई है, आप देख सकते हो अलग से। और जो थर्ड बेडरूम है आपका उसमें मिलता है आपको अटैच वॉशरूम, जैसे कि आप देख सकते हो ये रहा आपका अटैच वॉशरूम। यहाँ पे सारी सैनिटरी फिटिंग जो है प्रीमियम क्वालिटी की बिल्कुल लगा के दी गई है। टाइल्स का कलर अगेन मैं बताना चाहती हूँ बहुत ज़्यादा शानदार है, जैसा कि आप देख सकते हो। फ्लोरिंग की बात करें तो आपकी नॉन स्लिपरी टाइल, वॉशरूम में फुल वेंटिलेशन आपको मिलने वाला है। और तो और अगर पूरे घर की फ्लोरिंग की बात करें, पूरे घर में आपकी विट्रीफाइड टाइल्स लगी हुई है, जो कि आप अपने आप आराम से शिफ्ट कर सकते हो सामान, जिसमें कि आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अगर आपको ये घर बहुत ज़्यादा पसंद आया है तो आप अपने फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को शेयर करें, जिसको भी नीड है उसको शेयर करें। और अगर आपको बुकिंग करनी है या फिर इसकी प्राइसिंग जाननी है तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। बाय।